हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी लोग। तो मेरा नाम है आकाश कुमार और स्वागत करता हूं मैं आप सभी के अपने चैनल carewell pharma में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अपने topic tissue level of organization के बारे में। अब tissue जो हमारा ना, इसके अंदर बेसिकली हमारे चार टाइप्स आते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम जो पहला टाइप यानी कि Epithelial Tissue के बारे में डिटेल्स में बात करने वाले हैं। साथ में हम समझेंगे tissue का Intruduction और क्लासिफिकेशन ऑफ tissue, इसको भी थोड़ा अच्छे से समझने वाले हैं, क्योंकि एग्जाम पर्पज से देखा जाए तो एपिथेलियल हमारा कई बार टेन में आया है और ये सारी चीज़ें भी हमारी आती रहती हैं। तो चलिए सबसे पहले हम जो है tissue को यहाँ अच्छे से समझ लेते हैं। तो देखो सिंपल हमने जो है अब तक प्रीवियस लेक्चर जो हमने पढ़े थे उसमें हमने ये पढ़ लिया कि जो हमारा सेल्स होता है, जो हमारे जो सेल होते हैं वो हमारी पूरी ह्यूमन बॉडी का सबसे स्मॉलेस्ट पार्ट होता है और यही मेन हमारा फंक्शन वगैरह करता है। और जो भी हमारी पूरी ह्यूमन बॉडी है, चाहे हमारे वो हाथ हो, पैर हो, चाहे हमारा हार्ट हो, दिल हो, लीवर हो, किडनी हो, फेफड़े हो, सारे के सारे हमारे सेल से मिलकर ही बने होते हैं। यानी कि हम बोल सकते हैं कि जो हमारे जैसे पूरा घर है तो उसकी सबसे छोटी इकाई हमारी ईंट होती है, तो वो ईंट हमारी इसी सेल को हम बोल सकते हैं कि इसी से मिलकर हमारी पूरी की पूरी बॉडी बनी है। अब यहाँ मैं सेल को क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि आपको बताया कि सेल जब भी हमारा कोई भी बॉडी का ऑर्गन बनाएगा तो वो आपस में क्या होता है, अटैच होता है, यानी कि आपस में जुड़ता है। तो जब ये सेल्स हमारे आपस में जुड़ जाते हैं और जुड़ने के बाद वो इस तरह का एक पूरा का पूरा ग्रुप फॉर्म कर देते हैं, तो इसी ग्रुप को हम क्या बोल देते हैं, tissue बोल देते हैं। यानी कि tissue का अगर सिंपल हम डिफाइन करें तो बोल सकते हैं tissue is none other than it is the group of some cells. यानी कि जब हमारे को सेल्स आपस में मतलब जुड़ जाते हैं, आपस में ग्रुप बना देते हैं, तो उसी ग्रुप को हम क्या बोल देते हैं, सेल बोल, Tissue बोल देते हैं। पर tissue की यहाँ पर एक खासियत क्या होती है कि जैसे इसके अंदर जितने भी हमारे सेल्स आए हैं, यानी कि जो हमारा सेल्स का ग्रुप है वो बेसिकली ऐसा होता है जिनका स्ट्रक्चर और फंक्शन हमारा क्या होता है, सेम होता है। जैसे अगर मैं मान लूँ कि ये हमारा एक पूरा tissue है और इसको मैं नाम दे दूँ कि ये हमारा एक ए नाम, ए एक नाम का क्या है, tissue है, तो इस ए नाम के अंदर जितने भी हमारे सेल्स होंगे, ये जितने भी हमारे सारे के सारे सेल्स हैं, उन सबका स्ट्रक्चर और फंक्शन हमारा क्या होने वाला है, सेम होने वाला है। तो इसको हम tissue बोलते हैं। तो अगर हम tissue को डिफाइन करें तो बोल सकते हैं it is the group of some cell which have similar structure and function. यानी कि ऐसा हमारा पूरा सेल्स का ग्रुप होता है जिन सभी का स्ट्रक्चर और फंक्शन हमारा क्या होता है, सेम होता है। चलो इसके एक छोटे से एग्जांपल से समझ लेते हैं। अब जैसे मान लो आपकी पूरे ह्यूमन बॉडी का एक हार्ट है। अब यहाँ पर हार्ट आप देख रहे होगे थोड़ा हंसता हुआ है, बाकी चेहरा देख के लगता है लेडीज हार्ट है भाई, लिपस्टिक बहुत ज़्यादा लगाई हुई है। चलो मजाक को समझते हैं। तो ये हमारा हार्ट है बेसिकली ये हमारा एक ऑर्गन है और आपको पता है कि जो हमारे बॉडी का कोई भी ऑर्गन है वो हमारा tissue से मिलकर बना होता है और जो tissue है वो हमारे सेल से मिलकर बने होते हैं। तो जो हमारा ऑर्गन है, जो हार्ट है, इसके अंदर जो हमारे tissue लगे हैं, उसके अंदर जो भी सेल्स लगे हैं वो हमारे सभी सेल्स क्या होंगे, सेम होंगे, यानी कि उसका स्ट्रक्चर और फंक्शन सेम होगा। अब ऐसा क्यों होना चाहिए, तो सिंपल समझो, मान लो ये हमारा पूरा हार्ट है, तो इसका हार्ट का काम क्या होता है, ये हमारी पूरी बॉडी में ब्लड को पंप कर रहा है और अपने आप को कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, यानी कि इस तरह मतलब सिकुड़ता है पहले, फिर ऐसे फूलता है, सिकुड़ता है, फिर फूलता है। इससे क्या होता है, जो हमारा हार्ट है वो अपने ब्लड को, जो इसके अंदर ब्लड आता है उसको पंप करके बॉडी में आगे बढ़ा देता है। अब इसके अंदर जो हमारे सेल्स लगे हैं एक्चुअल में, वो हमारे सेल कौन से हैं जो कॉन्ट्रैक्ट कर सके, रिलैक्स कर सके। कॉन्ट्रैक्ट करें यानी कि ऐसे सिकुड़ जाए, फिर फूल जाए, सिकुड़ जाए, फूल जाए। तो अब अगर इसके अंदर हम ऐसे सारे के सारे सेल्स हम कैसे लेंगे जो ये काम करने में सक्षम है, जो ये काम कर रहे हैं, अदरवाइज मान लो कि हमारी बॉडी में जैसे हड्डियां हैं हमारी, तो हड्डियां भी हमारी एक तरह की मतलब tissue होती हैं जो हमारी बोन्स होती हैं। तो अगर यहाँ पर मान लो हम कोई बोन वाले tissue का यूज़ कर दें तो हमारा हार्ट क्या हो जाएगा, एकदम बोन हमारी कड़क होती है तो हार्ट हमारा कड़क हो जाएगा और उस सिचुएशन में क्या होगा, हमारा हार्ट कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स नहीं कर पाएगा और हमारी बॉडी में ये हार्ट अच्छे से काम नहीं करेगा, हमारा ब्लड पंप नहीं होगा, तो हम बेसिकली मर भी सकते हैं। तो इसलिए ये जरूरी है कि जो भी हमारा एक ऑर्गन है, जो हमारा tissue है, उसके अंदर एक पर्टिकुलर सेम टाइप के हमारे क्या होने चाहिए, tissue होने चाहिए जो अपना काम अच्छे से करें। और उनका स्ट्रक्चर, इसका स्ट्रक्चर थोड़ा कैसा होता है, मतलब थोड़ा सा फ्लूइड टाइप होता है, थोड़ा पिलपिला टाइप होता है, ऐसे पतला हो जाता है। अब यहीं पर अगर हम हड्डी वाले tissue लगा देंगे तो कितना ठोस हो जाएगा, कड़क हो जाएगा और ये काम नहीं करेगा। तो इसीलिए हमारे लिए ये मतलब बहुत जरूरी कंपलसरी हो जाता है कि जो हमारा कोई भी tissue है या कोई ऑर्गन है उसके अंदर जो हमारे सेल्स पाए जा रहे हैं उन सब का स्ट्रक्चर और फंक्शन हमारे लिए क्या हो, सेम हो। और इसीलिए इसकी डेफिनेशन में ही ये चीज़ हमारी ऐड की जाती है कि it is a group of some cell which have similar structure and function. बाकी एक टर्म और इसमें सीख लो, इसको हम बोलते हैं हिस्टोलॉजी। तो हिस्टोलॉजी का बेसिकली मतलब क्या होता है कि जैसे हम ये tissue है तो tissue की जो हम स्टडी कर रहे हैं, यानी कि स्टडी ऑफ tissue को हम हिस्टोलॉजी बोल देते हैं। बट ये एक प्रैक्टिकल वे में बता रहे हैं, यानी कि जब हम लैब वगैरह में अपनी कोई स्किन या कोई tissue का पार्ट उठाते हैं, उसके स्टडी करते हैं माइक्रोस्कोप वगैरह, तो उस स्टडी को हम क्या बोल देते हैं, हिस्टोलॉजी बोल देते हैं। तो अब हम अपना नेक्स्ट टॉपिक यानी कि क्लासिफिकेशन ऑफ tissue को यहाँ पर समझते हैं। बाकी एक और बात मैं बता दूँ कि ये हमारा जो है चैप्टर थ्री है यूनिट वन का, Human Anatomy and Physiology का। तो इसका जो चैप्टर वन एंड टू है वो हमारे ऑलरेडी डिटेल्स में Cover है, बहुत अच्छे से Cover है। नोट्स आपको वेबसाइट पर अपलोड कर दिए जाएंगे या आपको शायद कर दिए गए होंगे। तो जो भी चीज़ है आप कमेंट में जाके जो डिस्क्रिप्शन मतलब लिंक आपको मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, आप जाके उनको चेकआउट कर सकते हो। सारा कुछ हमारा ऑलरेडी Cover है, ठीक है। तो अब हम अगर बात करें अपने क्लासिफिकेशन ऑफ tissue के बारे में, तो देखो आपको एक बात समझ आ गई कि जितने भी हमारे tissue है उनका स्ट्रक्चर और फंक्शन हमारा सेम होता है। तो हम जो इनको क्लासीफाई कर रहे हैं वो हम इसी के बेस पर इनको क्लासीफाई कर रहे हैं कि these are classify into four major type, यानी कि हम अपने tissue को चार टाइप्स में डिवाइड कर सकते हैं उनके स्ट्रक्चर एंड फंक्शन के बेस पर। अब हम जो है चारों को थोड़ा सा समझ लेते हैं। तो पहला हमारे इसमें आता है Epithelial Tissue, या इसको हम एपिथेलियम नाम से भी जानते हैं। तो Epithelial Tissue का मेनली फंक्शन क्या होता है, जैसे हमारी पूरी पूरी बॉडी है, अब हमारी पूरी बॉडी को ये कवरिंग प्रोवाइड करा है, यानी कि हमारी पूरी बॉडी को इसने Cover कर रखा है। अब एक सिंपल सा लॉजिकल क्वेश्चन है, हमारी पूरी बॉडी किससे Cover है? भाई हमारी स्किन से Cover होती है, स्किन हमारा सबसे आउटरी पार्ट है। तो Epithelial Tissue का एग्जांपल एक्चुअल में क्या हो जाएगा, स्किन, यानी कि जो हमारी स्किन बनी है वो एक्चुअल में Epithelial Tissue से मिलकर बनी हुई है और ये हमारी पूरी बॉडी को कवरिंग प्रोवाइड कर रही है, साथ में ये प्रोटेक्शन भी दे रही है, यानी कि मैं आपको क्लासिफिकेशन और फंक्शन भी साथ में बता रहा हूँ पूरे के पूरे tissue का। तो प्रोटेक्शन भी हमको क्या प्रोवाइड कर रही है। सेकंड हमारा आता है कनेक्टिव Tissue. अब कनेक्टिव Tissue का देखो नाम से समझो क्या है, यहाँ पर कनेक्ट करने का काम कर रहा है, यानी कि हमारी बॉडी के बहुत सारे ऑर्गन्स है, बहुत सारे सेल्स हैं, tissue है, तो उन सबको आपस में कनेक्ट करने का काम कौन कर रहा है, कनेक्टिव Tissue कर रहा है। दूसरा क्या है, इसको हम ऐसे बोल सकते हैं कि ये हमारा स्ट्रक्चरल फ्रेमवर्क तेरा काम कर रहा है। अब ये क्या होता है, कोई भी हमारा बेड है या टेबल कुछ भी बनता है तो उसके नीचे एक फ्रेम लगाया जाता है, लोहे का फ्रेम या लकड़ी का फ्रेम, तो वो क्या कर रहा है, सबको मतलब संभाल के रखता है एक्चुअल में। तो वही के कनेक्टिव Tissue हमारे सारे के सारे बॉडी ऑर्गन्स को आपस में जोड़कर रखता है, तो इसीलिए ये हमारे एक तरह से फ्रेमवर्क की तरह काम करता है।
थर्ड हमारा आता है मस्कुलर Tissue. तो मस्कुलर Tissue क्या है, जैसे हमारे कोई भी बोन्स वगैरह हैं उनके ऊपर हमारी मसल्स पाई जाती हैं। तो ये जो हमारी मसल्स हैं इनको मूवमेंट, मसल्स हमारी मूवमेंट में हेल्प करती हैं। तो एक्चुअल में जो मसल्स हैं यही हमारी क्या होती है, मस्कुलर Tissue होती है। यानी कि जितनी भी मसल्स हैं वो हमारी मस्कुलर Tissue से मिलकर बनी होती हैं। फोर्थ हमारा आता है नर्वस Tissue. अब देखो हमारी पूरी बॉडी के ऑर्गन्स आप समझ गए, लेकिन पूरी बॉडी को मूवमेंट यानी कि चलाने का काम कौन करता है, हमारा सीएनएस यानी कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम, और उसमें हमारे आते हैं ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड। तो ये एक्चुअल में हमारे आते हैं नर्वस Tissue, यानी कि ये जो चीज़ें हैं ये हमारी नर्वस Tissue से मिलकर बनी होती हैं और ये हमारी पूरी बॉडी को कोऑर्डिनेशन यानी कि पूरे बॉडी को चलाने में काम कर रही है और कम्युनिकेशन में भी हमारी ये चीज़ हेल्प करती है। तो मोटा मोटी देखा जाए तो चार टाइप्स हैं, एपिथेलियल, कनेक्टिव, मस्कुलर, नर्वस। इनके बारे में इसको हम और भी फर्दर क्लासीफाई कर सकते हैं, तो उसको हम आगे जाके पढ़ने वाले हैं। बाकी फंक्शन देखो, अगर आपके पास ओवरऑल फंक्शन आता है Tissue के तो आप लिख सकते हो कि हमारी पूरी बॉडी को कवरिंग प्रोवाइड कर रही है, प्रोटेक्शन दे रही है, स्ट्रक्चरल फ्रेमवर्क दे रही है, मूवमेंट में हेल्प करती है और कोऑर्डिनेशन, यानी कि हमारी पूरी की पूरी बॉडी Tissue से मिलकर बनी है। तो जो हमारी बॉडी के फंक्शन है वो आप यहाँ पर लिख सकते हो। बाकी और एक दो फंक्शन क्या है, हमारी पूरी बॉडी के सब मिलजुल के फंक्शन करते हैं, हमारी बॉडी को शेप प्रोवाइड कर रही हैं और हमारी बॉडी के ऑर्गन्स वगैरह इसी से मिलकर बने हैं। तो ये सब हमारे क्या हो गए, इसके फंक्शन हो गए और ये इसकी क्लासिफिकेशन हो गई। अब इस क्लासिफिकेशन को आप कुछ इस तरह भी लिख सकते हो, यानी कि ये मैंने इसके सब टाइप्स भी लिख डाले हैं। एपिथेलियल का सिंपल, स्ट्रेटिफाइड, कॉलमनार, ग्लैंडुलर है, तो इससे आपको याद करने में थोड़ी सी क्या हो जाएगी, आसानी हो जाएगी। बाकी नंबर के हिसाब से आपको लिखना है, वैसे कॉमनली यही आपको लिखकर आनी है। तो अब हम अपना पहला टॉपिक यानी कि हम क्या करने वाले हैं, Tissue के अंदर जो हमारे सब टाइप्स है उसमें पहला यानी कि Epithelial Tissue को हम आज यहाँ पे कनेक्ट मतलब कंप्लीट करने वाले हैं। अब ये जो हमारा Epithelial Tissue है इसको हम जो है वस्कुलर Tissue या फिर एपिथेलियम नाम से भी जानते हैं। अब देखो एपिथेलियल की खासियत क्या है सारे के सारे उसमें कि ये हमारी पूरी बॉडी की कवरिंग प्रोवाइड कर रही है, यानी कि जैसे मैंने आपको पहले बताया कि जो हमारी पूरी बॉडी है उसको कवर करने का काम कर रही है कौन, एपिथेलियल। अब ऐसा कर क्यों पा रही है, तो इसके अंदर जो हमारे सेल्स प्रेजेंट होते हैं वो बहुत ज़्यादा टाइटली क्लोज्ड पैक होते हैं। जैसे मान लो ये हमारा है तो नॉर्मल आपने देखा होगा कि कभी कोई सेल्स बने होते हैं तो इस तरह हमारे होते हैं, थोड़ा थोड़ा डिस्टेंस भी होता है, तो इस तरह हमारे सेल्स आपस में क्या होते हैं, कनेक्ट होते हैं, जुड़े होते हैं, थोड़ा थोड़ा बीच में गैप होता है। इस गैप को हम क्या बोलते हैं, एक्स्ट्रा सेलुलर बोलते हैं, और सेल के अंदर के फ्लूइड को हम इंट्रा सेलुलर बोलते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो एक्स्ट्रा सेलुलर वाला पार्ट है वो हमारा कितना कम है इसमें। तो बेसिकली Epithelial Tissue को अगर हम बोलें तो क्या बोलेंगे कि these are those tissue which are made up of closely pack cell, यानी कि इसके अंदर जो हमारे सेल्स है वो काफी क्लोजली पैक होते हैं, आपस में चिपके हुए होते हैं। दूसरा ये कंटिन्यूस सीट बनाते हैं। अब इसका एग्जाम्पल सिंपल सा क्या समझो, आप लोगों की स्किन है तो स्किन एक Epithelial Tissue है और स्किन हमारी कंटिन्यूस है। आपको ऐसा तो नहीं है यहाँ पर स्किन में कोई ज्वाइंट लगा या जहाँ लगा, पूरी की पूरी स्किन हमारी कंटिन्यूस है। तो ये हमारी क्या है, कंटिन्यूस सीट के फॉर्म में काफी लॉन्ग लॉन्ग होती है हमारी, ठीक है। उसके अलावा देखा जाए तो इसमें ये एक्स्ट्रा सेलुलर स्पेस हमारा बहुत ज़्यादा कम होता है और जो हमारे Epithelial Tissue होते हैं ये एक्चुअल में हमारे बेसमेंट मेम्ब्रेन के थ्रू अटैच होते हैं। यानी कि मान लो जो भी हमारे Tissue है इनके सबसे नीचे पार्ट हमारी क्या प्रेजेंट होती है, एक बेसमेंट मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है। और ये जो हमारी बेसमेंट मेम्ब्रेन है एक्चुअल में ये हमारी किसकी बनी होती है, कनेक्टिव Tissue की बनी होती है। तो इससे आपको ये समझ आ रहा होगा मोटा मोटी कि सारे के सारे Tissue आपस में मिलजुल कर ही काम करें और सारे Tissue एक दूसरे से कनेक्टेड भी हैं। तो यहाँ पर एपिथेलियल हमारे क्लोजली पैक है, कंटिन्यूस सीट बनाते हैं और इनके अंदर इंटरसेलुलर स्पेस हमारा बहुत कम होता है और सेकेंडली ये हमारे एक बेसमेंट मेम्ब्रेन के ऊपर इस तरह से रखे हुए होते हैं, टिके हुए होते हैं। बाकी मेनली काम इनका यही है कि ये हमारी पूरी की पूरी बॉडी को क्या कर रहे हैं, एक तो कवरिंग प्रोवाइड कर रहे हैं, दूसरा हमारे ऑर्गन्स वगैरह बनाने में भी हेल्प कर रहे हैं। तो ये आप बेसिकली एपिथेलियल के बारे में समझ गए होंगे। अब एक मैं थोड़ा सा स्ट्रक्चर आपको दिखा देता हूँ। तो जैसे हमारे जो एपिथेलियल है उसके बहुत सारे टाइप्स हैं, उसी में से एक टाइप का मैंने यहाँ बना दिया जिससे आपको आगे भी ये हेल्प दे। तो आप इस तरह थोड़ा इसको समझ सकते हो। बाकी मैं आपको और समझाने वाला हूँ, या आप चाहो अगर आपको बिल्कुल कॉमन बनाना हो, आपको ये सब ना बनाना पड़े इतना, तो आप इसको बनाकर आ जाओगे ना, ये भी आपका एकदम ठीक रहेगा, एग्जामिनर कुछ नहीं बोलेगा, भाई एक रफ डायग्राम होता है, आप इनको भी बनाकर आ सकते हो। तो अब अगर हम थोड़ा सा बात करें इसके फंक्शंस के बारे में कि एपिथेलियल हमारा काम कैसे करता है, तो मेनली ये हमारी बॉडी में बहुत सारे हैं, लेकिन मैंने यहाँ मेन मेन पांच आप लोगों के लिए लिखे हैं। तो पहला हमारा क्या है कि ये कवरिंग प्रोवाइड कर रहा है, यानी कि स्किन ये हमारी पूरी बॉडी में स्किन बनाता है और ये स्किन हमारी पूरी बॉडी को कवरिंग प्रोवाइड कर रहा है। दूसरा ये प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहा है। अब देखो हमारी स्किन है पूरी बॉडी की, तो जैसे हमारी स्किन है ये पूरे बाहर के एनवायरनमेंट से हमारे अंदर के एनवायरनमेंट हमारी पूरी बॉडी को बचाने का काम करती है। कोई गंदगी आई, डस्ट आई, बैक्टीरिया आई, धूप आ रही, कुछ भी आ रही है, ये हमको बचाने का काम कर रही है। अब एग्जाम्पल मान लो कभी आपकी कोई घाव हो जाता है तो उसको भी हम क्या है ढक के रख देते हैं, जिससे कोई चीज़ मतलब उस पर बैक्टीरिया वगैरह लगना जाए। तो स्किन हमारे ये काम ऑलरेडी कर रही है, तो हमारी स्किन पूरी बॉडी को बचा रही है। थर्ड हमारा होता है सिक्रीशन। तो सिक्रीशन क्या है, जैसे हमारे जो Epithelial Tissue है ये हमारे एक तो स्किन हो गई, तो स्किन हमारा क्या सिक्रीट करती है, वो हमारे बॉडी से पसीना जो हमारा होता है, स्वेट होता है, उसको निकाल रही है। तो ये सिक्रीट मतलब होता है बाहर निकालना कोई चीज़। सेकंड जो हमारे ग्लैंड्स होते हैं, अब जो हमारे जितने भी ग्लैंड्स बॉडी के अंदर है, जैसे पीनियल ग्लैंड, थायराइड ग्लैंड हो गया, हमारा पैनक्रियाज हो गया, हमारा बाइल एसिड जो निकल के आता है और डाइजेस्टिव एंजाइम्स हैं, तो ये सारे के सारे हमारी बॉडी में किसी ग्लैंड्स के थ्रू निकलते हैं जो हमारी बॉडी में वेरियस फंक्शन परफॉर्म कर रहे हैं। तो जितने भी हमारे ये ग्लैंड्स हैं ये सारे के सारे हमारे Epithelial Tissue से बनकर बने होते हैं। तो इसीलिए सिक्रीशन में हमारा बहुत मेजर रोल प्ले करता है हमारा Epithelial Tissue. थर्ड हमारा आता है, यहाँ फोर्थ आता है एब्जॉर्प्शन। अब जो हमारी जीआईटी यानी कि जो हमारा स्टमक हो गया या इंटेस्टाइन हो गया, इसके अंदर की जो हमारी लेयर है वो भी कहीं ना कहीं हमारी Epithelial Tissue से मिलकर बनी होती है। और इसी वजह से जो एब्जॉर्प्शन, आपको पता है कोई भी हम दवा वगैरह खाते हैं तो वो हमारे पेट और स्टमक से जाके एब्जॉर्ब होकर हमारे ब्लड में पहुंचती है, तो वो सारा का सारा काम हमारा कौन करता है, Epithelial Tissue करता है। और लास्ट में एक्सक्रीशन का काम, यानी कि जो हमारे यूरिनरी ब्लैडर हो गया, जो हमारे यूरिन को पास करता है, तो वो भी एक्सक्रीट आउट कर रहा है हमारे वेस्ट मटेरियल को, तो वो भी हमारा कहीं ना कहीं Epithelial Tissue से मिलकर बना होता है। हमारी स्किन है जो मतलब पानी के थ्रू, पसीने के थ्रू हमारी बॉडी के सोडियम या बाकी एंजाइम्स को बाहर निकाली, तो वो भी हमारे इसी के थ्रू बना है। तो देखा जाए ये हमारे पांच फंक्शन है जो मेजरली प्ले कर रहा है हमारा Epithelial Tissue, कवरिंग कर रहा है, प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहा है, सिक्रीशन कर रहा है, एब्जॉर्प्शन एंड एक्सक्रीशन। इन पांचों को आप याद करोगे आपकी कहानी बताएगी। बाकी इसको थोड़ा अच्छे से मैंने यहाँ भी लिख रखा है। अब हमारा यहाँ पे टॉपिक आता है क्लासिफिकेशन ऑफ Epithelial Tissue, यानी कि अब तक हमने जो है मेन Tissue के बारे में पढ़ा, अब हमको Epithelial Tissue का क्लासिफिकेशन पढ़ना है। अब ये जो हमारा इसका क्लासिफिकेशन है वो मेजरली तीन पार्ट्स में डिवाइड है।
पहला हमारा आता है सिंपल, देखो यहाँ पे मैंने आगे लिखा नहीं है पर आप लिख सकते हो कि ये हमारा पहला क्या है, सिंपल Epithelial Tissue. दूसरा हमारा क्या है, Stratified Epithelial Tissue, एंड तीसरा हमारा क्या है, ग्लैंडुलर Epithelial Tissue. अब इसके अंदर भी हमारे सब पार्ट्स में डिवाइड है। सिंपल का हमारा आता है सिंपल स्क्वेमस, यानी कि सिंपल आ गया, फिर यहाँ स्क्वेमस Epithelial Tissue, यानी कि इसका पूरा नाम क्या होगा, simple squamous epithelial tissue, simple cuboidal, simple columnar, simple ciliated. Stratified में आ जाएगा स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस, ये चारों सेम है ना, यही चार आ जाएंगे, तीन हमारे आ जाएंगे same. Stratified squamous, stratified sorry यहाँ स्क्वेमस हो गया, यहाँ हमारा क्यूबोइडल आ जाएगा और यहाँ स्ट्रेटिफाइड कॉल्यूमनार आ जाएगा और यहाँ ट्रांजिशनल आ जाएगा। और ये थर्ड हमारे स्पेशल टाइप के हमारे ग्लैंडुलर हैं, तो इसमें एंडोक्राइन आ जाएगा, एक्सोक्राइन आ जाएगा। अब जो Epithelial Tissue है इसको हम एपिथेलियम भी बोल देते हैं, जो मैंने सबसे पहले बताया था, इसीलिए इनका नाम ऐसे भी आ जाता है कि simple epithelium, simple squamous epithelium, simple cuboidal epithelium. तो कहीं भी कोई भी नाम आया आपको कंफ्यूज नहीं होना है, क्लासिफिकेशन आप यहाँ पर इसके समझ गए होंगे। अब हम एक एक करके सभी को जो है डिफाइन कर लेते हैं। तो डिफाइन करने से पहले मैं आपको मेनली यानी कि कैसे हमारे इन सबको हम याद करें वो मैं आपको समझा देता हूँ। तो जो हमारा ग्लैंडुलर है यानी कि हमारे तीन टाइप थे, तो इस ग्लैंडुलर को हम लास्ट में समझेंगे, पहले हम इन दोनों को आपस में कंपेयर करते हुए समझ लेते हैं। तो एक हमारा था सिंपल एपिथेलियम Tissue, एक हमारा था Stratified Epithelium Tissue. अब सिंपल का बस इतना समझो कि ये हमारा सिंपल है तो इसमें होती है हमारी सेल्स की सिंगल लेयर। देखो हम ये तो समझ गए थे कि जो हमारे Tissue है एक्चुअल में ये हमारे क्या है, ग्रुप ऑफ सेल्स है। तो अगर हम बात करें सिंपल की, तो जो हमारे ग्रुप ऑफ सेल्स है इसमें अगर सिंगल लेयर प्रेजेंट हो तो ये हमारे सिंगल लेयर वाले जितने भी Tissue होते हैं वो सारे के सारे हमारे सिंपल एपिथेलियम Tissue के अंदर आ जाते हैं। दूसरा मल्टीपल लेयर की बात, यहाँ पर स्ट्रेटिफाइड की बात करें तो स्ट्रेटिफाइड का मतलब होता है एक के ऊपर एक रखा हुआ। तो बस एक के ऊपर एक रखने का मतलब क्या है कि यहाँ पर हमारी आ जाती है मल्टीपल लेयर। तो जब हमारी मल्टीपल लेयर के बारे में बात हो तो हम बोल देते हैं कि ये हमारे कौन से Stratified Epithelium Tissue है। तो सिंपल में हमारी सिंगल लेयर है और स्ट्रेटिफाइड में हमारी मल्टीपल लेयर है। दोनों आप समझ गए, ये हमारे सेल्स हैं और ये हमारे सेल्स हैं और ये इनकी लेयर है, ये हमारी सिंगल लेयर है और ये हमारी इसकी मल्टीपल लेयर है। दूसरा सबसे नीचे हमारी होती है बेसमेंट मेम्ब्रेन, तो ये हमारी इसकी बेसमेंट मेम्ब्रेन, ये हमारी इसकी बेसमेंट मेम्ब्रेन। तो आप चाहो तो इस तरह भी डायग्राम बनाकर आ सकते हो, ये भी हमारे सारे के सारे वैलिड डायग्राम है। तो आप यहाँ पर सिंपल और स्ट्रेटिफाइड का एक डिफरेंस और समझ गए क्या कैसे इसको डिफाइन भी कैसे करना है, सारी कहानी समझ गए। अब इसके अंदर हमारे चार टाइप्स आते हैं, स्क्वेमस, क्यूबोइडल, कॉलमनार और सीलिएटेड। और स्ट्रेटिफाइड के अंदर भी हमारे चार टाइप्स हैं, stratified squamous, stratified cuboidal, stratified columnar और स्ट्रेटिफाइड ट्रांजिशनल। तो एक एक करके हम सभी को समझ लेते हैं। तो देखो मैं आपको यहाँ पर मेनली इनके डायग्राम के बेस पर समझा रहा हूँ और जब इसके अंदर की कहानी आप समझोगे तो बस आपको एक इसकी लोकेशन और इसके फंक्शन आपको याद करने पड़ेंगे। अगर आप लोकेशन याद कर लेते हो तो उसी के बेस पर आपको फंक्शन भी याद हो जाएंगे। तो मेनली अगर हम यहाँ पर स्ट्रक्चर समझें तो जो हमारा स्क्वेमस है तो यहाँ पर आपको कुछ फीलिंग आ रही होगी, स्क्वायर जैसी फीलिंग आ रही होगी। तो मेनली यहाँ पर क्या होता है, जैसे हमारा स्केल होता है, एक तो स्केल हमारा इस तरह का लंबा स्केल होता है, तो जो स्क्वेमस है इसमें बेसिकली क्या होता है कि स्केल लाइक हमारे स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं, यानी कि जो हमारे इसके अंदर सेल पाए जाते हैं वो थोड़े स्केल की तरह होते हैं। तो जैसे यहाँ पर आपको दिख रहे होंगे कि ये हमारे क्या है, पूरा का पूरा एक नीचे की बेसमेंट मेम्ब्रेन है और उसके ऊपर हमारे इस तरह के तीन सेल लगे हुए हैं और ये सिंगल लेयर में है और ये थोड़े से स्केल टाइप है, थोड़े से लंबे सेल हैं, आपको यहाँ दिख रहे होंगे, फ्लैट होते हैं और लंबे सेल होते हैं, ये हमारे हो जाते हैं स्क्वेमस। ठीक है, स्क्वेमस का कहीं भी मतलब आए सिंपल समझ लेना कि यहाँ पर हमारे फ्लैट सेल्स के बारे में बात हो रही है, जो हमारे एकदम फ्लैट होंगे। फ्लैट मतलब एकदम क्लीन होंगे, ऐसे स्केल की तरह होंगे। एक इसके मैं समझ गए। अब हमारा जो स्ट्रेटिफाइड यानी कि जो दूसरे आता है उसमें क्या आता है कि बस इसकी हमें मल्टीपल लेयर कर देने हैं। तो जहाँ पर हमारी एक लेयर थी, अब इसकी यहाँ पर हमने तीन चार लेयर कर दी, एक के ऊपर एक चढ़ा दिए, तो ये हमारे हो जाएंगे स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस हो जाएंगे। तो सिंपल सा फंडा। क्यूबोइडल में बात करें तो यहाँ पर हमारा क्यूब लाइक से, यानी कि जो हमारे सेल होते हैं वो क्यूब से, क्यूब शेप के होंगे। तो क्यूब आपको पता है कि इस तरह का हमारा पूरा का पूरा क्यूब होता है। ये मैंने एक मतलब थ्री डी में हमारा इस तरह का क्यूब होता है और टू डी में हम इसको इस तरह बना सकते हैं। तो क्यूबोइडल में मेनली क्या है, हमारे सेल्स आपको ऐसे दिख रहे होंगे जो एक से साथ ऐसे चिपके हुए हैं, पर एक सिंगल लेयर है। वहीं अगर हम बात करें स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम की, तो यहाँ पर बस स्ट्रेटिफाइड क्यूबोइडल में क्या हो जाएगा, इसकी मल्टीपल लेयर हो जाएगी और एक के ऊपर एक ऐसे करके आ जाएंगे। इसी बात करें हम कॉलमनार में, तो कॉलमनार को आप इस डिफरेंस से याद कर सकते हो। जो क्यूबोइडल था उसमें हमारे क्यूब थे, अब इन क्यूब को अगर हम थोड़ा सा लंबा कर दें, यानी कि इसको ऐसे करके ऊपर खींच दें, तो ये हमारे हो जाएंगे कॉलमनार। कॉलमनार मतलब एक तरह से हमारे कॉलम बने होते हैं और इस कॉलम में हमारे आते हैं रेक्टेंगुलर शेप, यानी कि जो हमारे सेल होंगे इसमें रेक्टेंगुलर होंगे, इसमें हमारे फ्लैट यानी कि स्केल शेप के थे, इसमें हमारे क्यू शेप के थे, इसमें हमारे रेक्टेंगुलर शेप के होंगे। तो इसमें आपको दिख रहे होंगे कि ये हमारी बेसमेंट मेम्ब्रेन है और इसके ऊपर ये हमारे रेक्टेंगुलर शेप में हमारे सेल लगे हुए हैं। अब ये हमारे तो सिंपल के थे। अब स्ट्रेटिफाइड में बात करें तो बस इसकी हमको मल्टीपल लेयर बना देनी है और ये हमारा बन जाएगा स्ट्रेटिफाइड कॉलमनार। अब हमारा फोर्थ आता है सीलिएटेड। अब जो सीलिएटेड है वो हमारा सिंपल के अंदर आता है। तो सीलिएटेड में एक्चुअल में क्या होता है, सीलिएटेड नाम से समझो, सीलिएटेड में हमारा क्या वर्ड आ रहा है, सीलिया, और इसमें हमारे सीलियरी मसल्स होती हैं। अब सीलियरी मसल्स क्या होती हैं, जैसे हमारी उंगलियां, मान लो आप लोगों ने देखा होगा इस तरह थोड़े थोड़े हमारे केंचुए टाइप ऊपर रेंगने लगते हैं। तो जो हमारे सीलिएटेड सिंपल सीलिएटेड एपिथेलियम होते हैं, इसमें जो हमारे कॉलमनार होते हैं, ये सिंपल समझो कॉलमनार है, उसके ऊपर हल्की हल्की इस तरह से हमारी जो है ये लाइनें लग जाती हैं, इसको हम माइक्रोविलाई बोलते हैं या सीलियरी बोल देते हैं, सीलियरी मसल। तो ये जब ऊपर हमारी लग जाती हैं तो इसको हम बोल देते हैं सिंपल सीलिएटेड। अब ट्रांजिशनल ये हमारा स्ट्रेटिफाइड के अंदर आता है। तो ट्रांजिशनल एक्चुअल में देखो, ट्रांजिशन का मतलब होता है कोई चीज़ चेंज कर रहा है। आप लोगों ने टिकटॉक वगैरह आप देखा होगा, ट्रांजिश कर लेते हैं, एक दूसरे को चेंज कर लेते हैं। तो एक्चुअल में जो ट्रांजिशनल है ये हमारे ऐसे सेल्स होते हैं जो अपने आप को थोड़ा सा चेंज कर देते हैं। अब ये हमारे कब आते हैं, ये आते हैं स्ट्रेस और टेंशन वाली कंडीशन में हमारे। अब इसको एग्जांपल समझो, जैसे यूरिनरी ब्लैडर होता है, तो जब वो हमारा मतलब यूरिन हमारी भरने लगती है, हम लोग रोक के रखते हैं, तो हमारा वो फूलने लगता है, तो उस जगह पे हमारे प्रेजेंट होता है ट्रांजिशनल सेल्स और ट्रांजिशनल Tissue, और ये मेनली क्या करते हैं, उसको जैसे फूल गया तो उसको बचा के रखते हैं। तो इस तरह हमारे ये ट्रांजिशनल काम करते हैं। तो I hope आपको सभी सेल्स के बारे में एक मोटा मोटी अच्छे से समझ आ गया होगा। इसमें थोड़ा सा हम क्या करेंगे, सभी की लोकेशन वगैरह समझ लेते हैं। तो पहले हमारा सिंपल स्क्वेमस था, सिंगल लेयर थी, फ्लैट लाइक सेल थे, और ये हमारा लोकेशन होता है हमारे हार्ट में प्रेजेंट होता है, ब्लड वेसल्स में प्रेजेंट होता है, लिम्फेटिक वेसल्स में, और हमारे लंग्स के जो एयर सैक होता है जो हमारे सांस लेने में दिक्कत मतलब हेल्प कर रहा है उसमें, और किडनी की लाइनिंग में प्रेजेंट होता है। अब इसका काम क्या है, किडनी में प्रेजेंट है तो ये ब्लड फिल्ट्रेशन करेगा, और हमारा ये डिफ्यूजन यानी कि जो हमारा ब्लड वेसल्स में तो वहाँ पे ऑक्सीजन को उसके अंदर लाने में हेल्प करेगा। हमारे एयर सैक और लंग्स में तो ये हमारा O two C O two gas को पास करने में हेल्प करेगा और हमारे बाकी जगह तो ये सिक्रीटिंग सब्सटेंस हेल्प करने में हेल्प करेगा। डायग्राम आपको यहाँ दिख जाएगा और रफ डायग्राम आप चाहो तो ये वाला भी यहाँ पर बनाकर आ सकते हो। सेकंड हमारा आता है सिंपल क्यूबॉइडल। तो क्यू इसमें हमारे क्यूब लाइक सेल्स होते हैं और मेनली ये हमारा ओवरी लाइन्स जो होते हैं उसमें प्रेजेंट होता है, किडनी ट्यूबल्स में प्रेजेंट होता है, थायराइड ग्लैंड में प्रेजेंट होता है और बहुत सारे ग्लैंड के जो डक्ट होते हैं उसमें प्रेजेंट होता है। इसके बाद ये हमारा मेनली मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड कर रहा है, सिक्रीशन और एक्सक्रीशन में हेल्प कर रहा है। थर्ड हमारा इसमें आता है सिंपल कॉलमनार। तो इसमें जो कॉलमनार यानी कि हमारे कॉलम यानी कि रेक्टेंगुलर शेप के सेल होते हैं, ये हमारा स्टमक की लाइनिंग में प्रेजेंट होता है, इंटेस्टाइन में। अब आपको पता है इंटेस्टाइन के अंदर हमारे इस तरह के थोड़े से सेल पाए जाते हैं, थोड़े से ऊंचे, जो हमारे मूवमेंट में हेल्प करें, हमारे खाने पीने को आगे बढ़ा दें। उसके अलावा यूट्रस, यूट्राइन ट्यूब्स और रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में ये हमारे पाए जाते हैं। इसके अलावा यहाँ देखा जाए तो आपको स्ट्रक्चर यहाँ दिख रहा होगा। फंक्शन क्या है, सिक्रीशन, एब्जॉर्प्शन, एक्सक्रीशन, प्रोटेक्शन में। आपको अगर कहीं को समझ नहीं आ रहा है, हम चारों में से कोई से भी दो तीन लिख कर आ जाओगे, आपका वो ठीक हो जाएगा। लास्ट हमारा आता है सिंपल सीलिएटेड। तो यहाँ मैंने आपको बता दिया कि इस तरह होता है। इसको हम सीडो स्ट्रेटिफाइड भी बोलते हैं क्योंकि इसमें स्ट्रेटिफाइड मतलब क्या है, ऐसा देखने में लगता है कि इसमें लेयर हमारी काफ़ी ज़्यादा है। बाकी ये हमारा रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में, हमारे ब्रेन के जो वेंट्रिकल्स होते हैं उसमें और स्पाइनल कॉर्ड में प्रेजेंट होता है। फंक्शन सिंपल प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहा है, सिक्रीशन कर रहा है, हमारे म्यूकस को मूवमेंट में हेल्प कर रहा है और सीलियरी एक्शन शो कर रहा है क्योंकि इसमें ये सीलियरी वाली चीज़ें प्रेजेंट होती हैं। फिर हमारे यहाँ सेकंड टाइप्स आता है स्ट्रेटिफाइड वाला। तो स्ट्रेटिफाइड में बस हमारी मल्टीपल लेयर थी। तो पहला स्ट्रेटिफाइड क्वेश्चन में क्या है, देखो जो हमारी ये फ्लैट वाली सेल थी इसी की बस मल्टीपल लेयर है, एक के ऊपर एक हमारी लगी हुई है। तो ये हमारा प्रेजेंट होता है स्किन में, ईसोफेगस में, फेरिंग्स में, हमारे माउथ में, टंग में और वेजाइना में ये हमारा प्रेजेंट होता है। इसके अलावा इसके फंक्शन देखा जाए, मेनली ये हमारे दो टाइप्स में होता है, एक केराटिनाइज्ड और एक हमारा नॉन केराटिनाइज्ड। इसके अंदर हमारा केराटिन फाइबर प्रेजेंट होता है। तो जो केराटिनाइज्ड है इसमें केराटिन फाइबर प्रेजेंट होता है जो वाटर प्रूफ कर देता है, यानी कि जहाँ भी ये हमारे प्रेजेंट होंगे वहाँ हमारा ड्राई हो जाएगी स्किन, मॉइस्चर वगैरह प्रेजेंट नहीं होगा। और जो नॉन केराटिनाइज्ड है ये मॉइस्ट करता है, जैसे वेजाइना हो गया, माउथ हो गया, ईसोफेगस हो गया, ये जगह आपने देखे होंगे हल्के सी मॉइस्ट यानी कि गीली होती है, तो यहाँ ये मॉइस्चर प्रेजेंट कर देता है। फिर हमारे यहाँ आता है स्ट्रेटिफाइड क्यूबॉइडल। तो इसमें हमारे क्या है, मल्टीपल लेयर ऑफ क्यूबॉइड्स होती हैं, यहाँ पे दिख जाएगा। लोकेशन इसकी स्वेट ग्लैंड है, सैलाइवरी ग्लैंड है और मेमोरी ग्लैंड्स होते हैं। और फंक्शन इसी के हिसाब से है, ये हमारी प्रोटेक्शन प्रोवाइड करा है और ये हमारा सीक्रेशन कर रहा है। सैलाइवरी ग्लैंड से सैलाइवा सीक्रेट करता है, स्वेट ग्लैंड से स्वेट यानी कि पसीना, और मेमोरी ग्लैंड से मिल्क जो हमारे ब्रेस्ट में प्रेजेंट होते हैं। स्ट्रक्चर आपको यहाँ दिख जाएगा। फिर थर्ड हमारे आता है स्ट्रेटिफाइड कॉलमनार एपिथेलियम। तो इसमें रेक्टेंगुलर शेप की मल्टीपल होते हैं। ये हमारी यूरेथ्रा, ईसोफेगस, म्यूकस मेम्ब्रेन और आई लिड्स की लाइनिंग पे प्रेजेंट होती है। और फंक्शन क्या है, प्रोटेक्शन एंड सीक्रेशन प्रोवाइड कर रहा है। बाकी ट्रांजिशनल आपको मैंने समझा दिया, इस तरह का होता है जो हमारा स्ट्रेस और टेंशन में काम आता है और ये अपने आप को कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स भी कर सकता है। जैसे यूरिनरी ब्लैडर पे ये हमारे प्रेजेंट होते हैं जो यूरिन को हैंडल करने में हमारी हेल्प करते हैं। तो अब आपने सारे के सारे tissue पढ़ लिया, बस हमारा लास्ट रह जाता है ग्लैंडुलर एपिथेलियम।
अब इस ग्लैंडुलर एपिथेलियम बस इतना समझो, जैसे हमारी पूरी ह्यूमन बॉडी है तो उसके अंदर बहुत सारे ग्लैंड्स भी पाए जाते हैं जो वेरियस हार्मोन्स और एंजाइम्स और केमिकल को रिलीज करते हैं, जो हमारी बॉडी में बहुत सारे फंक्शन शो करते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए हमारी बॉडी में जो खाना पचता है पेट के अंदर, तो वहाँ पे हमारा डाइजेस्टिव एंजाइम रिलीज होता है, हमारा एसिड यानी कि बाइल एसिड रिलीज होता है। उसके अलावा जो हमारा माउथ है वहाँ पे आपने देखा होगा लार आती रहती है, यानी कि उसको हम सैलाइवा बोलते हैं, तो वो सैलाइवरी ग्लैंड से निकल के आती है, जो हमारा एक तरह से क्या है, ग्लैंड होने वाला है। तो इस तरह हमारी ये सारी जो भी जितने भी ग्लैंड्स हैं वो सारे हमारे जिस Tissue से मिलकर बने होते हैं उस Tissue को हम ग्लैंडुलर एपिथेलियम नाम से जानते हैं। अब ये Tissue हमारे मेनली क्या करते हैं, हार्मोन्स और केमिकल एंजाइम को रिलीज करते हैं। अब ये हमारे दो टाइप्स में डिवाइड हो जाते हैं, एक हमारा होता है एंडोक्राइन, एक हमारा होता है एक्सोक्राइन। अब जो हमारा एंडोक्राइन है इसमें मेनली क्या होता है, जैसे कोई हमारा ग्लैंड है हमारा, तो इसका काम मेनली क्या है कि हमारे हार्मोन्स को रिलीज करे। तो जब हमारा ग्लैंड किसी हार्मोन को रिलीज करता है, वो हार्मोन को डायरेक्टली ब्लड के अंदर रिलीज कराए और वो ब्लड से होते हुए हमारे टारगेट साइड पे पहुंच जा रहे हैं, तो उन वाले ग्लैंड्स को हम बोलते हैं एंडोक्राइन, जो बेसिकली हमारे हार्मोन को रिलीज कर रहे हैं और जो डायरेक्टली अपने हार्मोन ब्लड के अंदर रिलीज कर रहे हैं। अब बात करें एक्सोक्राइन के, तो एक्सोक्राइन ऐसा में वो ग्लैंड्स हैं जो बेसिकली हमारे जो डक्ट यानी कि इस तरह की नालियां हमारी बनी होती है हमारी पूरी बॉडी में, तो इन्हीं डक्ट के थ्रू जो हमारे अपने एंजाइम या फिर केमिकल, एक्सोक्राइन हमारे एंजाइम और केमिकल को रिलीज करते हैं और वो जब टारगेट अपनी साइड पर पहुंच जाते हैं तो वो हमारा एक्सोक्राइन कहलाता है। यानी कि एंडोक्राइन एक्सोक्राइन में दो डिफरेंस हो गए। एंडोक्राइन हमारा हार्मोन रिलीज करता है और ब्लड के अंदर रिलीज करता है, एक्सोक्राइन हमारा केमिकल और एंजाइम रिलीज करता है और वो हमारे किसी डक्ट के अंदर रिलीज करता है। तो ये हमारा बेसिकली इसका डिफरेंस था। और स्ट्रक्चर एक मैंने बना दिया जिसको आप यहाँ पर देख सकते हो और ये आप चाहो तो बना सकते हो। तो यही था हमारा सारा का सारा इन Epithelial Tissue के बारे में। तो I hope आपको सारी कहानी समझ आ गई होगी। तो अब आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताओ। बाकी अगर कोई भी डाउट्स आप कमेंट करके पूछ सकते हो। बाकी मैं मिलता हूँ आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम आगे कनेक्टिव Tissue या फिर आगे टॉपिक के बारे में बात करेंगे। बाकी अब आपको जो है कमेंट्स में Tissue की डेफिनेशन लिख के बतानी है। अगर आप लोग को याद होगी होगी आप लोग समझ चुके हो तो Tissue की डेफिनेशन आपको कमेंट्स में लिख के बतानी है। तो बस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हम आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में। तब तक thank you, take care and आपसे लोग अपना अपनी फैमिलीज का ख्याल रखिएगा। बाकी इस वीडियो को लाइक करो, कैसा पढ़ा रहे हैं फीडबैक वगैरह आप कमेंट्स में दे सकते हो। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।